महाराजा हरि सिंह की छुट्टी को लेकर राजपूत सभा का अब प्रदर्शन और उग्र होता हुआ नजर आ रहा है। आज जम्मू के तवी पुल पर जो है महाराजा हरि सिंह की छुट्टी को मांग को लेकर जो है एक बाइक रैली का आयोजन किया गया। इस दौरान इन्होंने जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल प्रशासन के खिलाफ जमकर नारेबाजी की और मांग की है कि जल्द से जल्द छुट्टी को घोषित किया जाए। गुलाम नबी आजाद अपनी नई राजनीतिक पारी की शुरुआत करने के लिए जम्मू पहुंच गए हैं। बता दें कि सुबह 10:45 के करीब जम्मू के एयरपोर्ट पर पहुंचे, जहां नेताओं एवं उनके समर्थकों ने गर्मजोशी से उनका स्वागत किया। इसके बाद वे सीधा गांधीनगर स्थित अपने आवास स्थान पर गए और कुछ समय विश्राम करने के उपरांत वे रैली में पहुंच चुके हैं, जहां पर वे अपने समर्थकों को संबोधित करते हुए नजर आ रहे हैं। उम्मीद की जा रही है कि आज गुलाम नबी आजाद जो है इस मंच से नई राजनीतिक पार्टी का ऐलान करेंगे। अपनी पार्टी के प्रधान सईद अल्ताफ बुखारी की तरफ से और साथ ही साथ अन्य लीडर्स की तरफ से आज उपराज्यपाल मनोज सिन्हा के साथ राजभवन में मुलाकात की गई। इस मुलाकात के दौरान जो है उन्होंने बताया कि उन्होंने जम्मू कश्मीर के कई मुद्दों पर बातचीत की, जिनमें से खासकर युवाओं का मुद्दा जो है सबसे ऊपर रखा गया। उन्होंने कहा कि युवाओं के मुद्दे पर उपराज्यपाल प्रशासन ने ये साफ किया है कि जल्द ही जो है उन्हें उनकी नौकरियां मिल जाएंगी। प्रदेश में बीती रात से जारी बारिश के कारण आज सुबह 9 बजे के करीब जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग यातायात के लिए बंद हो गया। रामबन जिला के मिहाड़ इलाके में पहाड़ से मलबा राजमार्ग के बीचों बीच आकर गिर गया। इससे दोनों ओर सैकड़ों की तादाद में छोटे और बड़े वाहन फंस चुके हैं। वहीं स्थानीय प्रशासन की ओर से राजमार्ग पर गिरे मलबे को हटाने का काम शुरू हो चुका है। जम्मू कश्मीर के सीमावर्ती जिला पुंछ के गांव दिगवार का रहने वाला युवक मोहम्मद रशीद पुत्र सर दिन, जिस दिन की मानसिक हालत ठीक ना होने के कारण कहीं गुम हो गया था, उसे घर वालों ने उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट जिला पुंछ के पुलिस स्टेशन में लिखवाई, लेकिन कुछ दिनों बाद उसका पता चला है। मोहम्मद रशीद सीमा पार कर Pakistan चला गया था। दोनों तरफ से बातचीत के बाद 3 सितंबर शाम को Pakistan ने भारतीय सेना के हवाले उसे कर दिया है और अब उसके पूछताछ के लिए पुलिस स्टेशन पुंछ में लाया गया है। जम्मू में शनिवार को दिन भर धूप खिलने के बाद शाम को हुई बारिश ने उमस से राहत दिला दी है। प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में भी मौसम लगभग साफ रहा। जम्मू कश्मीर में अमूमन मानसून सितंबर के मध्य तक सक्रिय रहता है। मौसम विज्ञान केंद्र श्रीनगर के अनुसार 4 और 5 सितंबर को जम्मू संभाग के कुछ हिस्सों में बारिश हो सकती है।
उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने शनिवार को कहा कि हमारा मजबूत सामाजिक आर्थिक विकास हमारे खेल क्षेत्र में गुणात्मक बदलाव लाने के लिए सफल हो रहा है। आज हमारे खिलाड़ी देश विदेश में होने वाली प्रतियोगिताओं में अपनी प्रतिभा के से सभी को प्रभावित कर रहे हैं। जिला के नौशहरा इलाके से एलओसी पर जख्मी हालत में पकड़े गए फिदायीन आतंकी की शनिवार शाम सैन्य अस्पताल में दिल का दौरा पड़ने से मौत हो गई। रक्षा प्रवक्ता के अनुसार सैन्य अस्पताल में उपचाराधीन तरबाक को शनिवार को दिल का दौरा पड़ा, जिससे उसकी मृत्यु हो गई।